नमस्कार, मेरा नाम है सत्यम पटेल और आप देख रहे हैं Media Darshan. बिहार में इस वक्त त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव चल रहा है और इसी कड़ी में हम लोग अलग अलग पंचायत के प्रत्याशियों के साथ साथ प्रतिनिधियों से हम लोग बातचीत करने का प्रयास कर रहे हैं और उनसे जानने का प्रयास कर रहे हैं। अगर जनता उन्हें समर्थन देती है, जना जनता उन्हें वोट देती है तो पंचायत के विकास के लिए क्या कुछ करेंगे। इसी कड़ी में आज हमारे साथ स्पेशल गेस्ट हैं जो कि नोखा प्रखंड अंतर्गत कोरी पंचायत के भावी मुखिया प्रत्याशी हैं, जो कि दीनानाथ राय जी हैं। इनसे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे कि अगर जनता इन्हें मुखिया बना देती है तो कोरी पंचायत के विकास के लिए क्या कुछ करेंगे। सबसे पहले सर आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारे लिए समय निकाला।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी।
इनके बारे में थोड़ा सा हम बताना चाहेंगे कि पिछली दफ़ा भी कोरी पंचायत से मुखिया का चुनाव लड़े थे, हालांकि इन्हें हार का सामना करना पड़ा था और इस बार भी मुखिया का चुनाव लड़ रहे हैं। और सबसे पहला मेरा सवाल सर आपसे यही रहेगा कि कैसे लगता है जब पिछली दफ़ा जनता ने आपको मुखिया नहीं बनाया तो इस बार आपको मुखिया जनता बना देगी?
जी, मैंने पिछले बार ट्रायल में चुनाव लड़ा, देखते हैं हमारा भी जनता के बीच क्या ग्राफ है, इसलिए मैंने ट्रायल में लड़ा था। लेकिन पिछले चुनाव के बाद मैं बिल्कुल पंचायत में गरीब गुरबा के बीच, गांव के बीच, सभी अपने गांव के लोगों, पंचायत के लोगों के बीच सेवा का काम किया। इधर कोरोना में जो है अपने तरफ से जो भी ठहरे थे स्कूल में लोग क्वारंटीन सेंटर में, उनको सहायता देने का काम किया, अपने तरफ से खाने पीने का भी व्यवस्था करने का काम किया। जो वीडियो बहुत सारे मोबाइल में, जो बहुत से लोगों के मोबाइल में उपलब्ध आज भी है। इसके बाद में <clears throat> वैक्सीनेशन में भी मैं बहुत सहयोग किया। मैं अपने गांव से बस भी खुलवा दिया था सासाराम लोगों को पहुंचाने के लिए कि आराम से सबको वैक्सीनेशन हो जाए। ये सब तमाम गरीब गुरबा के सुख दुख में <clears throat> हमेशा शामिल रहने का काम मैंने किया और इसी आशा और विश्वास के साथ मैं अब की बार भी पंचायत चुनाव में अपना भाग्य आजमा रहा हूँ।
आगे आप सब ये जानना चाहेंगे, चूंकि आप कोरी पंचायत से हैं तो कोरी पंचायत के वर्तमान में विकास की स्थिति क्या है?
देखिए, कोरी पंचायत का हाल बड़ी बुरा है। पहले तो अभी जो मुखिया का कार्यकाल समाप्त हुआ है, इतना बुरा दौर किसी कार्यकाल में नहीं रहा। नल जल सब खराब है, एक भी नल से पानी नहीं चल रहा है। नल जल के लिए बढ़िया गली को भी तोड़ दिया गया और उसको फिर उसी तरह छोड़ दिया गया, जबकि एस्टिमेट ये बता रहा है कि गली को तोड़ा जा गया तो उसको फिर से उस उसी तरह बना दिया जाए, ये एस्टिमेट कह रहा है। लेकिन एक भी गली फिर दुरुस्त नहीं हुआ, सारा गली तोड़ फोड़ के रख दिया गया। सारे गली में आप घुस जाइए पूरी पंचायत में, सब तहस नहस है, पैदल पैदल भी चलने लायक नहीं है, बड़ी बुरा स्थिति है। इसके बाद में <clears throat> किसी भी नागरिक का हमारे पंचायत में ये मुखिया मान सम्मान देने का काम नहीं किया। इसलिए मैं आग्रह करता हूँ कुरी पंचायत के तमाम अपने मतदाता बंधुओं से कि ऐसे मुखिया को अब की बार ज़रूर आप लोग सबक सिखाएँ।
और आगे हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आप बोल रहे हैं जैसे कि समाज सेवा, लोगों की सेवा करने के लिए मुखिया लड़ रहे हैं, तो मुखिया ही बिना आप जो लोगों की सेवा करने की जहाँ तक बात रही, तो बिना मुखिया ही लड़े भी मुखिया बने भी आप लोगों की सेवा कर सकते हैं, उसके बावजूद भी आप मुखिया ही क्यों, मतलब मुखिया का चुनाव क्यों लड़ रहे हैं?
जी, मैंने रियल में सेवा का काम तो पिछले सात साल से हमारा चल रहा है। आपको जैसा कि मैंने पहले बताया कि मेरे दरवाजे पर जो भी आता है किसी भी सहायता के लिए, चाहे उसको दवा दारू का में सहयोग का ज़रूरत हो या फिर किसी के श्राद्ध कर्म में ज़रूरत हो या बेटी के विवाह शादी में ज़रूरत हो, मैंने हर किसी का भी जो भी आया उसको अपने स्तर से मदद करने का काम किया है। और चूँकि बहुत सारे सरकार की ऐसी योजनाएँ हैं जिसको हम चाह कर भी बिना इस पद पर रहे हुए उसका लाभ मैं नहीं दे सकता हूँ, इसलिए मैं चाह रहा हूँ कि मैं सरकार के योजना का लाभ हर दरवाजे तक पहुँचाने का काम मैं करूँ, इसलिए मैंने मैं इस पद पर चुनाव लड़ने का फिर से फैसला लिया हूँ।
आगे आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि महिलाओं की बात हमेशा होती है, किसी भी चुनाव में महिलाओं की बात की जाती है, महिलाओं के लिए ये वो जो भी बहुत सारे वादे भी किए जाते हैं। ये तो खैर पंचायत स्तरीय चुनाव है, अगर आप मुखिया बन जाते हैं तो महिलाओं को लेकर अपने पंचायत के महिलाओं को किस प्रकार से आप मदद करेंगे?
नहीं, महिलाओं के लिए भी सरकार के पास बहुत सारी योजनाएँ हैं, उसमें देखा जाएगा अगर हमको मौका मिलता है कि सरकार की कौन सी योजना हमारे महिला बहनों, माताओं एवं बच्चियों के लिए है, उस हिसाब से उनको सहयोग then करने का हम लोग काम करेंगे।
आगे हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि देश, हमारा जो देश है कृषि प्रधान देश है, हमेशा किसानों की बात की जाती है, लेकिन अगर देखा जाए तो किसानों के साथ हमेशा से अन्याय होता आया है। आप भी चुनाव लड़ रहे हैं, अभी हाल फिलहाल के दिनों में देखो तो किसान लोगों को काफ़ी ज़्यादा खाद की परेशानियों का सामना करना पड़ा था। तो अगर आप मुखिया बन जाएंगे तो अपने स्तर से किस प्रकार से किसानों की मदद करेंगे ताकि उनका भी विकास हो सके और उनकी भी मदद हो सके?
देखिए, एक कैंडिडेट इस पंचायत चुनाव में जिसका खाद, किसानों को खाद देने का जिम्मेवारी है, पैक्स का काम है किसानों को खाद दें, किसानों का उचित मूल्य सरकारी मूल्य पर धान और गेहूं खरीद का काम करे, उसमें खिलाफ है। किसी का भी धान गेहूं लेने का काम भी नहीं किया, किसी भी किसान का किसान को खाद देने का काम नहीं किया, किसानों के लिए खाद उठाता है इफ्को से, कृभको से और ब्लैक कर देता है, और वही अपने भाई को फिर मुखिया कैंडिडेट लड़ा रहा है, और वो पेट कटवा भी है, गरीबों का पेट काटता है। तो ऐसे प्रत्याशी को जनता जरूर सबक सिखाएगी।
और हम उम्मीद करते हैं कि ये जो चुनाव है, इलेक्शन है, ये बड़ी निर्णायक होगा और हमें काम करने का मौका अवश्य मिलेगा। और अगर हमको काम करने का मौका मिला तो निश्चित ही इस पंचायत में बहुत बड़ा परिवर्तन होगा। किसी भी गरीब गरीब का हक मारने नहीं दूंगा किसी को। जितना सरकार से निर्धारित मानदंड है उसको चावल गेहूं उसी रेट पर मिलना मिलेगा। अभी तो क्या होता है कि निन्यानवे रुपया का निकलता है पुर्जा और उससे एक सौ दस रुपया लिया जाता है। पाँच किलो देना है उसको चार किलो दिया जाता है। ये सब नहीं चलेगा हमारे रहने पर। और एक बात मैं आपसे कहता हूँ कि हमारा <clears throat> मेरे को जब मौका मिलेगा तो सासाराम में बैठ के पंचायत नहीं चलेगा, पंचायत भवन में से पंचायत भवन चलेगा। वहाँ दो बेरोजगार जो पढ़ा लिखा है, जो काम कर सकता है, जो कंप्यूटर चला कंप्यूटर चला सकता है, वैसे दो बेरोजगार नवयुवक हमारा भाई वहाँ रहेगा पंचायत भवन में। और किसी को भी यहाँ वहाँ दौड़ने का काम नहीं करना पड़ेगा, सीधा पंचायत भवन जाएगा, उसको आय हो, जाति हो, निवास हो, वृद्धा पेंशन हो, सारा ऑनलाइन काम पंचायत भवन से होगा। उसको नोखा जाने का कोई आवश्यकता नहीं है। हमारा हमको अगर मौका मिला तो गरीबों के लिए निःशुल्क एम्बुलेंस प्रोवाइड किया जाएगा पूरी पंचायत के लोगों के लिए। गरीब गुरबा फ्री में अपने मरीज को ले जाएगा हॉस्पिटल तक, और जो संपन्न है वो केवल डीजल डलवाएगा और एम्बुलेंस उसके लिए उपलब्ध रहेगा। अगर हमको मौका मिलता है इस पंचायत में तो फिर मवेशियों के लिए अस्पताल भी बनाने का काम हम पूरी पंचायत में करेंगे, ये निश्चित मेरा वादा है।
अभी अपने तरह तरह के लोगों को लुभाने के लिए वादे किए हैं, जैसे कि एम्बुलेंस निःशुल्क दिलवाएंगे या फिर अपने पंचायत सरकार भवन में दो ऑपरेटर रखेंगे ताकि जाति आय निवास वहीं पर बन सके, और भी तमाम प्रकार की अपने बातें कही। लेकिन जहाँ तक हम मुख्य मुद्दे पर आएँ, तो एक मुखिया का जो तनख्वाह होता है पच्चीस सौ रुपया होता है, तो आप पच्चीस सौ रुपया महीना में कैसे ये सारा चीज़ मैनेज कर पाएंगे?
नहीं, हमारा और भी व्यवसाय है, धंधा है। ऐसा नहीं है कि मैं और जितने भी कैंडिडेट हैं अपना पाँच साल के बेरोजगारी हल करने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, पाँच साल में मेवा लेने खाने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन मैं सेवा करने के लिए चुनाव लड़ रहा हूँ। मैं जनता को ये आश्वासन देता हूँ, भरोसा दिलाता हूँ कि मैं आपके सेवा के लिए चुनाव लड़ रहा हूँ। मेवा अगर मैं ये खाने का मन भी करेगा तो बहुत दुनिया खाली है।
आगे हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि और अगर आपको, मैं फिर से जानना चाहूँगा कि जनता पूरी पंचायत की आपको मुखिया बना देती है तो आप और उनके लिए क्या क्या, किस किस से क्षेत्र में क्या क्या करिएगा?
नहीं, मनरेगा जो योजना है सरकार का एक बहुत ही बढ़िया स्कीम है। उसमें अगर रियल में मुखिया अगर चाहे कि मैंने गरीबों का वोट लिया हूँ, मैंने सबको हमको काम करना है, सबके झोली में सरकारी योजना पहुंचाना है, सबके दरवाजे पर सरकार के योजना को किसी भी कीमत पर पहुंचाना है, तो फिर पहुंचाएगा और पहुंचाने का काम कर सकता है, ऐसा मेरा मानना है। तो इस दिशा में मैं आपसे कह रहा हूं कि सरकार के पास अनेकों योजनाएं हैं जो डायरेक्ट मुखिया के यहाँ से प्रोवाइड होता है और उसमें देखा जाएगा कि कौन सी योजना किसके दरवाजे पर पहुंचाने लायक है, उस हिसाब से उसके दरवाजे पर मैं पहुंचाने का काम करूंगा, निश्चित करूंगा।
अभी अपने सरकार की बहुत सारी योजनाएं के बारे में बताया और अक्सर ये भी देखा जाता है कि सरकार की योजनाएं बन जाती हैं, लोगों के लिए बनती है और बहुत सारे पंचायत स्तर की योजनाएं हैं, इसमें जो भी प्रतिनिधि लोग होते हैं वो अपना एक कमीशन तय करते हैं। कोई भी योजना का लाभ लेना हो आप हमें इतना अमाउंट दे दीजिए, हम आपको डायरेक्ट बिना कोई इन्वेस्टिगेशन के आपको हम इस योजना का लाभ दिलवा देंगे। वैसे व्यक्ति को जिसकी आवश्यकता नहीं भी होती उसको मिल जाता है। तो आपका सर अगर मुखिया बन जाते हैं तो आपका क्या रेट होगा किस किस योजना में?
देखिए, मैं फिर आपको वादा करता हूँ, भरोसा दिलाता हूँ, साथ साथ अपने कुरी पंचायत के जनता को भी भरोसा दिलाता हूँ कि अभी तक जो हुआ वो नहीं होगा अगर मुझे मौका मिला तो। खुलेआम इंदिरा आवास है, कॉलोनी बनाना है तो भाई तीस हज़ार दो, पैंतीस हज़ार दो, चालीस हज़ार दो, डकबलौल शुरू है। लेकिन दीनानाथ को अगर मौका मिला तो किसी भी गरीब को चरनी पैसा किसी को देने का नौबत नहीं आएगा। फ्री ऑफ कॉस्ट जो भी काम होगा मुखिया के हाथ से अगर होने लायक रहेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, ये आपको भरोसा दिलाता हूँ।
आगे आपसे ये जानना चाहेंगे कि मुर्गा उर्गा का व्यवस्था व्यवस्था किए हैं, चुनाव लड़ रहे हैं, पार्टी सार्टी तो चलिए रहा होगा,
नहीं नहीं, मुर्गा मेरे पास, माने हमारे घर में मुर्गा मछली का एंट्री ही नहीं है।
फिर आप चुनाव कैसे जीतिएगा?
बस जनता के भरोसे।
बिना जनता को मुर्गा और ये जो बिहार में बैन है उस सब का पार्टी दिए कैसे चुनाव जीत जाइएगा?
नहीं नहीं, उसको मैं बढ़ावा नहीं देता हूँ, दे सकता हूँ। किसी भी कीमत पे सरकार के बनाए नियम के विरुद्ध कोई काम नहीं मैं कर सकता हूँ।
आगे आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि नल जल योजना सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है, अगर आप मुखिया बन जाते हैं तो अभी हाल फिलहाल की स्थिति आपको हमें बताने की जरूरत नहीं है, अगर आप मुखिया बन जाएंगे तो नल जल योजना में आपका मतलब कितना परसेंट वो होगा, घोटाला होगा?
नहीं, मुझे इस मुखियागिरी से चार आना भी लाभ नहीं चाहिए। हमारा पेट चलाने के लिए और रिसोर्स है, और लोगों के पास कोई रिसोर्स नहीं है। इसलिए मैं केवल जनता की सेवा के लिए चुनाव लड़ रहा हूँ, सरकार के योजनाओं को घर घर पहुँचाने के लिए चुनाव लड़ रहा हूँ। मैं अपने माताओं बहनों को सेवा के लिए, उनके प्रतिष्ठा के लिए, मान सम्मान के लिए चुनाव लड़ रहा हूँ, रुपया के लिए नहीं लड़ रहा हूँ। भगवान की कृपा से सब ठीक है।
जाते जाते आखिरी सवाल आपसे मेरा रहेगा कि आप हमारे चैनल के माध्यम से हमारे दर्शकों को और साथ साथ कुरी पंचायत की जनता को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
देखिए, मैं किसी पद पर आज तक नहीं रहा, फिर भी पंचायत के लोगों के मदद में मैंने कभी कभी कोई कर कोर कसर नहीं छोड़ा। ईसरपुरा मेरा पंचायत में अंधेरा गांव था, बिजली की सुविधा नहीं थी। मधुबन टोला एक मझियाओं के अंदर है, वहाँ भी बिजली की व्यवस्था नहीं था। कुरी टोला भी अंधेरा में था, नावाडी भी अंधेरा में था। इतने गांव अंधेरा में डूबा था, वहाँ मैंने बिजली पहुँचाने का काम किया, घर घर प्रकाश देने का काम किया। और मैं ये आपको घोषणा करता हूँ कि 24 घंटा अगर ट्रांसफार्मर भी जलता है तो 24 घंटा तक के अंदर मैं ट्रांसफार्मर बदलवाने का काम ज़रूर करूँगा, क्योंकि आज के डेट में प्रकाश सबको बहुत ज़रूरी है। सबके घर में टीवी, कूलर, फ्रिज है। 24 घंटा अंधेरा अब कोई बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, इसलिए 24 घंटा के अंदर ट्रांसफार्मर बदलवाने का मैं काम अवश्य करूँगा।
तो अभी आप सुन रहे थे कुरी पंचायत के भावी मुखिया प्रत्याशी दीनानाथ राय जी को उन्होंने स्पष्ट तौर पर बहुत सारी बातें बताई, महिलाओं के लिए बताया, साथ साथ शिक्षा के क्षेत्र में बताया और भी इनके द्वारा बहुत सारी बातें कही गई। और सबसे इंपॉर्टेंट बात इन्होंने एक बताया है कि इन अगर मुखिया बन जाते हैं तो अपने पंचायत भवन में एक ऑपरेटर रखेंगे, दो ऑपरेटर रखेंगे, जहाँ पे जाति, आय, निवास और तमाम प्रकार की जो चीज़ें कागजात होते हैं जिसको बनवाने के लिए ब्लॉक में जाना पड़ता है, लोगों को ब्लॉक में नहीं जाना पड़ेगा। साथ साथ इन्होंने एक और बात बताया कि निःशुल्क एम्बुलेंस की व्यवस्था करेंगे। हालांकि अभी देखें कोविड काल में सबसे ज़्यादा यहाँ का स्वास्थ्य व्यवस्था चरमराई थी, तो इन्होंने बताया कि कोविड ये निःशुल्क एम्बुलेंस का भी व्यवस्था करेंगे और भी तमाम प्रकार की इन्होंने बातें कही कि अगर ये चुनाव जीत जाते हैं तो किस सेक्टर में क्या-क्या करेंगे। ऐसे ही अगले एपिसोड में किसी अन्य पंचायत के कोई अन्य प्रतिनिधि होंगे, कोई अन्य प्रत्याशी होंगे, उनसे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे उनके पंचायत का क्या हालचाल है। ऐसी खबरों के लिए बने रहे Media Darshan के साथ। धन्यवाद।